hello friends, मैं आदित्य और आपके अपने यूट्यूब चैनल Alwaysstudy में आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताया करिए कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए, ठीक है। तो आज हम लोग जो देखेंगे, आज का जो टॉपिक है वो है भौतिक विज्ञान से संबंधित सामान्य ज्ञान। ठीक, भौतिक विज्ञान से संबंधित सामान्य ज्ञान, ये जो क्वेश्चन इसमें डिस्कस किए जा रहे हैं, इसमें जो क्वेश्चन जितने सारे हैं जो डिस्कस किए जा रहे हैं, ये आपके कंपटीशन एग्ज़ाम और बोर्ड एग्ज़ाम दोनों में इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन दोनों को देखते हुए लिया गया है। जितने क्वेश्चन हैं, जितने भी क्वेश्चन कराए जाएंगे, एक बार आप भी क्वेश्चन पढ़ते वक्त देखिएगा कि आपको कितना इसमें से क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। अगर नहीं आ रहा है तो एक बार पढ़िए, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं, बोर्ड एग्ज़ाम को भी लेकर और कंपटीशन एग्ज़ाम को भी लेकर देख के बनाया गया है। ठीक, चलिए शुरू करते हैं। अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं। वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो आभासी प्रतिबिंब जो बनता है वास्तविक वस्तु का, वो समतल दर्पण में बनता है। ठीक, समतल दर्पण से बनता है, ना कि उत्तल दर्पण से बनता है, ना अवतल दर्पण से बनता, और इनमें से सभी। तो ये आपका विकल्प जो है गलत है। डी भी, सी भी और ए भी। आपका विकल्प बी समतल दर्पण से बनता है, यही सही है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है। तो जो वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है वो होता है समतल उत्तल दर्पण। समतल उत्तल दर्पण होता है, ना कि आपका जो है समतल उत्तल अवतल होता है, ना समतल अवतल होता है, ना ही उत्तल अवतल होता है। आपका जो विकल्प डी है वो सही है, समतल उत्तल होता है। ठीक, आपका ए भी गलत है, बी भी गलत है, सी भी गलत है, आपका डी विकल्प सही है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है वास्तविक प्रतिबिंब। ठीक, वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? तो उल्टा होती है। ठीक है, उल्टा होती है, ना कि सीधा होती है। सीधा और उल्टा भी नहीं होती है, और इनमें से कोई नहीं। ये तो आपका गलत ही है, सी भी गलत है और डी भी गलत है। आपका बी ए विकल्प सही है, वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति उल्टा होती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण में, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण में बनता है, ना कि उत्तल दर्पण में बनता है, ना अवतल दर्पण में बनता है, ना समतल दर्पण में बनता है। आपका जो विकल्प इसमें दिया गया है, विकल्प सी आपका, डी आपका सही है, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण में सही है। अगर विकल्प सिर्फ ये होता है कि उत्तल दर्पण होता, अवतल दर्पण नहीं होता, तो इन विकल्प में आपका विकल्प ए सही होता। अगर मान लीजिए उत्तल नहीं होता, अवतल होता, तो आपका अवतल जो है सही होता, लेकिन इसमें दोनों विकल्प दिया है, इसलिए आपका विकल्प डी सही है, उत्तल दर्पण और समतल और अवतल दर्पण। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार, प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। आपका विकल्प बी सही है। विकल्प ए क्या है वो देख लेते हैं। आपतन कोण परावर्तन कोण से बड़ा होता है, ये तो भाई गलत है। आपतन कोण परावर्तन कोण से छोटा होता है, ये भी गलत है। सभी कथन सत्य हैं, तो ये तो गलत ही है। आपका सिर्फ और सिर्फ कथन भी सही है, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा होता है। तो सदा जो है हमेशा जो है सीधा और आभासी होता है। समतल दर्पण से, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा और आभासी होता है। ठीक है, ना आपका विकल्प ए सही है आभासी और उल्टा, ना ही बी सही है वास्तविक और सीधा, और ना वास्तविक सही है। आपका विकल्प सिर्फ और सिर्फ सी सही है, सीधा और आभासी। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सीधा और आभासी होता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। आंख में प्रवेश करने वाली मात्रा को नियंत्रित कौन करता है? तो वो जो नियंत्रित करता है वो है परितारिका। परितारिका नियंत्रित करता है। ठीक है, ना ही पुतली करती है, ना लेंस करती है, ना पक्षा भी पेशियां करती हैं। आपका जो नियंत्रित करता है वो है परितारिका। ठीक, परितारिका आपका नियंत्रित करती है। आपका विकल्प ए इसमें सही है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का गोल दिखता है। सूर्य का गोल दिखता है, यहाँ पे होना चाहिए था सूर्य गोल दिखाई देता है। तो वो जो किस लिए होता है वो है चपटा। ठीक, चपटा दिखाई देता है, गोलाकार नहीं होता, घनाकार नहीं होता और अंडाकार नहीं होता, चपटाकार होता है। वो देखिए एक मतलब रोटी की तरह एकदम चपटा सा रहता है। ठीक है, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा आकार में वस्तु के बराबर है तो दर्पण है, वो किस प्रकार का दर्पण है? तो वो समतल दर्पण होता है। ठीक, समतल दर्पण प्रतिबिंब हमेशा सीधा आकार में वस्तु के बराबर होता है। ठीक, ना आपका विकल्प ए सही है, अवतल दर, अवतल जो लिखा है, ना विकल्प बी उत्तल नहीं सही है, आपका विकल्प सी सही है, समतल इसमें। ठीक है, नौवें क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। तो समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब काल्पनिक होता है, ना ही वास्तविक होता है, ना उल्टा होता है, इनमें से कोई नहीं। आपका विकल्प ए भी गलत है, सी भी गलत है और डी भी गलत है। आपका विकल्प बी सही है, काल्पनिक, समतल दर्पण से बना प्रतिबिंब होता है काल्पनिक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? तो वो जल, मिट्टी, प्लास्टिक और कांच। तो मिट्टी के लिए जो है लेंस प्रयोग नहीं किया जाता, मिट्टी के लिए। ठीक है, जल के लिए किया जा सकता है लेंस, प्लास्टिक के लिए किया जाता है, कांच के लिए, मिट्टी के लिए नहीं किया जाता। लिखा क्या गया है, कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता? तो मिट्टी है। ठीक है, मिट्टी के लिए लेंस प्रयोग नहीं किया जा सकता। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तल लेंस की क्षमता होती है। उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक होती है। ठीक है, ऋणात्मक नहीं होती, शून्य नहीं होता, अन्य नहीं होता। इसमें जो है आपका उत्तल लेंस की क्षमता जो है वो धनात्मक होती है। विकल्प बी आपका इसमें जो है सही है, विकल्प बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है। लेंस के क्षमता का एसआई मात्रक डायोप्टर होता है, डायोप्टर, ना कि मीटर होता है, ना मीटर स्क्वायर होता है। आपका जो उत्तर है इसमें विकल्प सी जो है डायोप्टर सही है। ठीक है, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक डायोप्टर होता है। आगे बढ़, अगला क्वेश्चन है, पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखाई देती है या कम दिखती है, इसका कारण क्या है? तो इसका जो कारण है वो अपवर्तन के कारण दिखाई देती है। पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखती है, इसका कारण अपवर्तन है, ना पूर्ण आंतरिक परावर्तन है, ना परावर्तन है, इनमें से कोई नहीं। आपका विकल्प ये भी गलत है, सी भी गलत है, ए भी गलत है। आपका विकल्प सिर्फ और सिर्फ अपवर्तन, जो कि विकल्प बी है, ये सही है। अपवर्तन के कारण पानी में भरी बाल्टी की गहराई कम दिखाई देती है, कम समझ में आती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये सारे जितने क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं, जितने क्वेश्चन हैं आपके कंपटीशन एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं और ये सारे चैप्टर जो दिए जा रहे हैं आपके क्वेश्चन जो हैं ये सारे चैप्टर से ही उठाए जा रहे हैं। जितने सारे क्वेश्चन आ रहे हैं ये सारे सारे पुराने सेट से लिए जा रहे हैं, इसलिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छे तरीके से पढ़िए आप लोग जो है, अच्छे तरीके से जो क्वेश्चन ना समझ में आए पूछिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पानी में डाली हुई छड़ी टेढ़ी दिखती है, इसका कारण क्या है? इसका कारण अपवर्तन है, इसका कारण अपवर्तन है। पानी में डाली हुई छड़ी टेढ़ी दिखाई देती है, इसका कारण है अपवर्तन। अपवर्तन के कारण पानी में डाली गई छड़ या छड़ी टेढ़ी दिखाई देती है, ठीक है। ना ही आपका विकल्प ए सही है परावर्तन, ना विकल्प सी सही है परावर्तन और अपवर्तन, ना आपका विकल्प डी सही है, इनमें से कोई नहीं। आपका सिर्फ और सिर्फ विकल्प जो है बी जो है अपवर्तन, यही आपका सही है। यहाँ पे वीडियो समाप्त होता है, अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे, मिलते हैं अगले वीडियो में फिर। Thanks for watching.